तो स्वागत है सभी साथियों का Study Exam Online पर। जैसा कि मित्रों आप सभी को पता है कि हाईकोर्ट का यहाँ पर एग्ज़ाम ड्राइवर पद के लिए हो चुका है और हाईकोर्ट डी ग्रुप का यहाँ पर एग्ज़ाम होना है। तो आज हम दोनों की कट ऑफ की यहाँ पर बात करने वाले हैं। इससे पहले यदि जो हाईकोर्ट डी ग्रुप का एग्ज़ाम हुआ है उसकी यदि अभी तक आपने आंसर की नहीं देखी है तो आप आंसर की देख सकते हैं। आंसर की देखने के लिए आपकी इसको ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आना होगा। ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आने के बाद आपको क्या करना है, इस वेबसाइट के ऊपर आपको S C Raj dot N I C dot ये आपको लिखना है और इस साइट के ऊपर आपको आ जाना है। इस साइट के ऊपर आने के बाद यहाँ से आपको डाउनलोड करना है इसकी आंसर की। मैं आपको पूरी डिटेल के साथ पहले बता देता हूँ। जैसे ही आप यहाँ पर आओगे तो यहाँ पर ये तीन डॉट आपको लिखे हुए मिल जाएंगे। इन तीन डॉट के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर नीचे आना है और यहाँ पर देखना है लेटेस्ट अपडेट, लेटेस्ट अपडेट के ऊपर आना है और यहाँ पर आपको नीचे आना है। नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको अपनी आंसर की मिल जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं चौबीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस। तो यहाँ पर आओगे और यहाँ से आपको अपनी आंसर की डाउनलोड कर लेना है। आंसर की अभी डाउनलोड हो रही है और आंसर की डाउनलोड होने के बाद अपना मैच कर सकते हैं जो भी आपके वहाँ पर प्रश्न पत्र था। आंसर की आपके सामने निकल कर आ चुकी है। यहाँ से आप किस प्रकार से मिलान करोगे, क्योंकि पेपर देखो सीरियल अलग अलग था, ए बी सी डी यहाँ से ए सी तक था। तो देखो यहाँ पर ए वाले का मान लो एक नंबर प्रश्न था, वो बी वाले का बीस नंबर प्रश्न था, सी वाले का इकतीस नंबर प्रश्न था। यानी आप देख सकते हैं सबसे पहले डी वाले के सात नंबर प्रश्न सबसे पहले था। इस प्रकार से अलग अलग थे। तो इस प्रकार से अपने आंसर की मिलान कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम बात करेंगे कितनी इस बार कट ऑफ रह सकती है ड्राइवर पद के लिए। तो आपको बता दें कि हाईकोर्ट का जो भी एग्जाम हुआ है उसकी जो कट ऑफ है वो हम बात करेंगे अलग अलग। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर जनरल कैटेगरी की। जनरल कैटेगरी की मैं बात करूँ तो आपकी यहाँ पर कट ऑफ है जनरल वालों की, वो यहाँ पर सेवेंटी नाइन प्लस रहेगी। सेवेंटी नाइन से लेकर एट्टी फाइव के बीच में रहने की यहाँ पर संभावना है, क्योंकि पेपर के लेवल को देखते हुए यहाँ पर ये शोर हो चुका है कि सेवेंटी नाइन से लेकर एट्टी फाइव तक आपकी मेरिट रह सकती है जनरल कैटेगरी की। यदि आपके कितने नंबर आ रहे हैं आप नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब की पल पल की अपडेट आपको सबसे पहले मिलती है। जनरल वालों के जिसके कम नंबर आ रहे हैं उसको हाईकोर्ट डी ग्रुप का जो एग्जाम है उसकी तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए समय रहते हुए। या हम बात करें ओबीसी कैटेगरी की, ओबीसी की बात करें तो ओबीसी वालों के यदि सेवेंटी एट से लेकर एट्टी टू के बीच में यदि नंबर आ रहे हैं तो आपको यहाँ पर फिजिकल की आप यहाँ पर बिल्कुल सेफ हो और आपको यहाँ पर आपका यहाँ पर चांस पूरा पूरा बैठता है। यहाँ हम बात करें आगे ओबीसी के बाद में, और यदि इससे कम नंबर है ओबीसी वाले तो आप यहाँ पर हाईकोर्ट डी ग्रुप वाले पटवार वन रक्षक की तैयारी करो, वहाँ पर अपनी टेस्ट सीरीज भी चल रही है। यदि ईडब्ल्यूएस की बात करें तो आपकी यहाँ से ओबीसी की से दो तीन नंबर आप कम कर लेना। यदि हम बात करें आगे एससी की, एससी यदि कैटेगरी वाले बंदे हैं और यदि आपके सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव से लेकर अस्सी के बीच में यदि नंबर है तो यहाँ पर आप बिल्कुल सेफ हो, सेफ स्कोर के अंदर हो। यदि हम बात करें यहाँ पर एसटी कैटेगरी की, तो एसटी वालों के जिसके सत्तर प्लस नंबर है, एसटी वाले यहाँ पर सत्तर प्लस यदि नंबर है तो आप यहाँ पर बिल्कुल सेफ हो।
आपको यहाँ पर किसी प्रकार से घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि हाईकोर्ट डी ग्रुप का जो एग्ज़ाम है उसकी भी मेरिट इसी प्रकार से जाने की संभावना है। इसलिए हाईकोर्ट डी ग्रुप वाले कोई स्टूडेंट हो तो आप ही रेगुलर अपनी तैयारी बनाए रखें। और जो ड्राइवर वाले हैं, आपके यदि कम नंबर आ रहे हैं तो घबराना नहीं, और भी काफ़ी एग्जाम आ रहे हैं और हो सकता है इससे एक दो नंबर ऊपर नीचे भी मेरिट हो सकती है। यहाँ पर विद्यार्थियों के सर्वे के बाद पता चला है।